जय माता दी दोस्तों, Maa Durga Ka Darbar चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेके आई हूँ जो आपके जीवन में बहुत कारगर साबित होगा। यदि आपका विवाह नहीं हो रहा है या आपको मनचाहा जीवनसाथी चाहिए तो आप यह मात्र पांच सरल उपाय कर लीजिए जो कि आपके जीवन को बहुत ही उत्तम कर देंगे। तो दोस्तों, हम सभी अपने जीवन साथी को लेकर सपने देखते हैं। सपनों का राजकुमार या राजकुमारी मिल भी जाए तो उसे उसके साथ शादी में अड़चनें आती हैं। यहाँ बेहद सरल उपाय आपके लिए प्रस्तुत कर रही हूँ। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियो आपको प्राप्त होती रहें। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो शुरू करते हैं हम आपका पहला उपाय। जो पहला उपाय है कि केले के वृक्ष की पूजा करें। गुरुवार को केले के वृक्ष के सामने गुरु के 108 नामों का उच्चारण करने के साथ शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए तथा जल भी अर्पित करना चाहिए। इससे मनचाहे जीवन साथी का साथ में ही आपको नाम लेना है, इससे नाम लेके आपकी सभी मनोकामना जो है वो पूर्ण होगी। दूसरा उपाय है कि छुआरे, जो खाने वाले छुआरे होते हैं उसको सिरहाने रखकर सोएं और शुक्रवार की रात में आठ छुआरे जल में उबालकर जल के साथ ही अपने सोने वाले स्थान पर सिरहाने रखकर सोएं तथा शनिवार को प्रातः स्नान करने के बाद किसी भी बहते जल में मनचाहे साथी का स्मरण करते हुए इन्हें प्रवाहित कर दें। फिर हम प्रस्तुत कर रहे हैं तीसरा उपाय। तीसरा उपाय है कि चांदी की छोटी सी कटोरी लीजिए, उसमें गाय का दूध लेकर उसमें शक्कर एवं उबले हुए चावल मिलाकर चतुर्थी के चंद्रोदय के समय चंद्रमा को नैवेद्य बताएं। चंद्रमा में अपने प्रेमी साथी की चेहरे की कल्पना करें। इससे आपको मनचाहा जीवन साथी मिलेगा। और चौथा उपाय है कि गुरुवार के दिन प्रातःकाल हल्दी युक्त रोटियां बनाकर प्रत्येक रोटी पर गुड़ रखें व उसे गाय को खिलाएं। सात गुरुवार नियमित रूप से यह विधि करने से शीघ्र विवाह होता है और गाय के कान में धीरे से फुसफुसाकर साथी का नाम लें। इससे आपको आपका मनचाहा जीवन साथी मिलेगा। और अब हमारा पांचवा और अंतिम उपाय है कि मंगलवार के दिन देवी मंदिर में लाल गुलाब के फूल चढ़ाएं।
और पूजन करें एवं मंगलवार का व्रत रखें। यह नौ मंगलवार तक करें और गुलाब के फूलों के बीच अपने साथी का नाम लिखकर कागज़ छुपा दें। तो दोस्तों, अगर ये आप, अगर आपके मनचाहा जीवन साथी चाहते हैं और आपके विवाह में अड़चने आ रही हैं तो आप यह पांच उपाय कर लीजिए, इससे आपको आपका मनचाहा जीवन साथी अवश्य मिलेगा। तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।